जब भी हम किसी नई जॉब के बारे में सोचते हैं, उसे ज्वाइन करने के बारे में सोचते हैं या उसकी तैयारी के बारे में सोचते हैं, तो हमारे मन में दो ही ख्याल आते हैं। पहला कि उस जॉब में हमें क्या काम करना पड़ेगा, क्या वर्कलोड होगा, और दूसरा कि उस जॉब में हमको salary कितनी मिलेगी और जॉब की सिक्योरिटी कितनी होगी, क्योंकि हर जॉब ज्वाइन करने के पीछे salary एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे और देखेंगे नर्सिंग ऑफिसर्स को AIIMS में कितनी salary मिलती है। All India Institute of Medical Science जो कि एक सेंट्रल गवर्नमेंट का हॉस्पिटल्स होता है, और यहाँ पे नर्सिंग ऑफिसर्स को नॉर्सेट के एग्ज़ाम के थ्रू रखा जाता है, जो कि एक बहुत ही प्रोस्पेक्टियस जॉब मानी जाती है नर्सिंग के क्षेत्र में। तो आज हम उसी के बारे में सारी डिटेल जानेंगे और देखेंगे कि उनको कितनी salary मिलती है, उनका बेसिक पे कितना होता है, कितना परसेंट एच आर ए मिलता है, कितना टी ए मिलता है, कितना डी ए मिलता है, और उनके कितने टैक्सेस काटे जाते हैं, कितने एन पी एस काटे जाते हैं, ठीक है। और देखेंगे कि gross salary क्या होती है और इन हैंड salary क्या होती है, और साथ-साथ ये सब देखेंगे हम आपके salary slip से। आज हम आपको AIIMS की salary slip भी दिखाने वाले हैं, तो आपका सारा कन्फ्यूजन salary से रिलेटेड आज दूर हो जाएगा यहाँ पे। तो वीडियो में अंत तक बने रहिए, लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे नर्सिंग से रिलेटेड सारी जानकारियाँ, जॉब के इन्फॉर्मेशंस और स्टडी मटेरियल आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जाता है। तो चैनल्स को ज़रूर से सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो अगर बात करें AIIMS की, तो AIIMS जो है एक सेंट्रल गवर्नमेंट का हॉस्पिटल्स होता है, जहाँ पे कि नर्सिंग ऑफिसर्स को छियालीस सौ ग्रेड पे पे सेवन सी पी सी के अंदर में salary दी जाती है। तो इनकी जो है बेसिक salary जो है वो चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये बनती है, ठीक है। और उसके साथ साथ ही इनको जो है अलग से अलाउंस दिए जाते हैं, अलग अलग अलाउंस, ठीक है। तो salary slip हम आपको एक दिखाते हैं और उसी salary slip से समझेंगे कि इनको क्या-क्या अलाउंस मिलते हैं और इनकी बेसिक salary कितनी होती है, और salary slip के बारीकियों को समझेंगे हम आज। तो चलिए एक बार aiims nursing officer salary का ओवरव्यू देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे दिया है the salary is as per seven C P C, ठीक है। जो आपकी salary मिलती है वो सेवेंथ सी पी सी के अकॉर्डिंग मिलती है। The payment of the nursing officer is I N R I N R nine three zero zero two three four eight zero zero, ठीक है। आपका तिरानवे सौ से चौंतीस हज़ार आठ सौ मिलता है, ठीक है। ये आपका इंडियन रुपीज़ में ये पे बैंड होता है। एंड उसके बाद देखते हैं and they are recruited as a grade pay of छियालीस सौ, ठीक है। आपका जो ग्रेड पे होने वाला है वो छियालीस सौ पे होने वाला है, ठीक है। उसके बाद हम आपको आगे बताएंगे कि इसका पूरा बेसिक क्या है, ठीक है, आपको salary slip दिखा के। तो चलिए फिर इसके बाद हम आपको सीधा salary slip पे लेके चलते हैं।
तो दोस्तों हम आपको सीधे AIIMS की salary slip दिखाते हैं। तो ये देखेंगे आप, All India Institute of Medical Science, ये AIIMS की salary slip है। यहाँ पे देखिए दिया हुआ है नर्सिंग, ठीक है, नर्सिंग की salary slip है। और हम आपको पहले बताया था कि इसमें सेवन सी पी सी पे जो है आपका salary बनती है, तो यहाँ पे देख ही दिया है लेवल सेवन, ठीक है। और उसके बाद हम आपको नीचे ले चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए पूरा salary का डिटेल दिया है कि कितनी salary कैसे बनती है, ठीक है, कितनी टोटल होती है आपकी और कितनी आपकी gross salary होती है, ठीक है। यहाँ पे देखिए gross salary दिया है, यहाँ पे आपका नीचे टोटल दिया हुआ है, ठीक है। तो पहले हम देख लेते हैं कि क्या क्या इसमें अलाउंस मिलते हैं और क्या क्या salary आपकी बनती है। तो सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पे दिया है आपको बेसिक पे, ठीक है, आपका जो बेसिक बनता है छियालीस सौ ग्रेड पे पे वो आपका होता है चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये। तो आप यहाँ पे देखेंगे चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपका बेसिक बना हुआ है। और बेसिक पे फिर आपका परसेंटेज वाइज जो है आपका T A D A H R A ये सब लगता है, ठीक है। तो बात करें आपका डी ए की, तो डी ए होता है आपका डियरेंस अलाउंस, ठीक है, डियरेंस अलाउंस। तो आपका जो डियरेंस अलाउंस होता है डी ए वो होता है आपका बेसिक का थर्टी वन परसेंट, ठीक है। तो अगर आप चवालीस हज़ार नौ सौ का थर्टी वन परसेंट निकालेंगे तो आपका बनता है तेरह हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये। तो आपको डीए जो है यहाँ पे तेरह हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये दिया जाता है, ठीक है। तो ये आपके चौवालीस हज़ार नौ सौ जो बेसिक है उसमें आपका ऐड हो जाएगा डीए, ठीक है, तेरह हज़ार नौ सौ उन्नीस रुपये आपका इकतीस परसेंट बेसिक का, ठीक है। और टी ए आपका डीए के बाद फिर आ जाते हैं टीए पे, ठीक है। टीए होता है आपका ट्रांसपोर्ट अलाउंस, ठीक है। ट्रांसपोर्ट अलाउंस आपका जो है सिटी के ऊपर दिया जाता है, आप कैसे सिटी में रह रहे हो, एक्स सिटी वाई सिटी, ठीक है, मेट्रो सिटी, तो आपका जो है टीए बनता है वो अट्ठारह सौ रुपये, ठीक है। यहाँ पे आपको अट्ठारह सौ रुपये जो है ट्रांसपोर्ट अलाउंस दिया जाता है। और ट्रांसपोर्ट अलाउंस के बाद आपका आता है D A and T A, आपका जो D A and T A है वो आपका पाँच सौ अट्ठावन रुपये यहाँ पे दिया जाता है। तो ये भी आपका बेसिक में ऐड हो जाएंगे, ठीक है। ये जितने अलाउंस होते हैं आपके वो बेसिक में ऐड होते जाते हैं। और उसके बाद हम देख लेते हैं एच आर ए आपका, ठीक है। एच आर ए होता है आपका हाउस अलाउंस, ठीक है। आपका जो हाउस अलाउंस दिया जाता है उसको हम एच आर ए बोलते हैं, ठीक है, मकान किराया भत्ता। तो ये आपको जो है सिटी के ऊपर मिलता है। तो AIIMS ने जो है तीन सिटी बनाई हुई है, एक है आपका एक्स सिटी, दूसरी होती है आपकी वाई सिटी, वाई ग्रेड की सिटी, और फिर होती है जेड ग्रेड की सिटी, ठीक है। तो आपकी एक्स सिटी में जो है वो दिल्ली आते हैं, जो आपके मेट्रो सिटी होती है, मेट्रो सिटी जितनी भी होती है वो आपकी एक्स सिटी में आती है, ठीक है। तो अगर आपके एक्स सिटी की बात करें तो ट्वेंटी सेवन परसेंट आप बेसिक पे for metro city like Delhi, ठीक है, इसको क्लास एक्स सिटी में रखा गया है। तो यहाँ पे आपका जो एच आर ए बनता है वो होता है आपका बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपये, ठीक है, क्योंकि ये ट्वेंटी सेवन परसेंट पे बनाया जाता है, ठीक है। बेसिक का ट्वेंटी सेवन परसेंट हो जाता है आपका बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपये, ठीक है। अगर वहीं वाई ग्रेड की बात करें तो eighteen percent of the basic, ठीक है, फॉर वाई ग्रेड सिटी, ठीक है। तो आपका जो एटीन परसेंट होता है तो एटीन परसेंट आपका बन जाता है आठ हज़ार बयासी रुपये। तो अभी मैं जो आपको salary slip दिखा रहा हूँ, इसमें आप एच आर ए देखेंगे तो आपका आठ हज़ार बयासी रुपये बन रहा है, ठीक है। मतलब कि ये जो है आपका AIIMS ये आपके वाई ग्रेड में आता है, ठीक है, वाई ग्रेड में आता है आपका, और इसका जो एच आर ए बनता है वो आठ हज़ार बयासी रुपये बनता है, ठीक है, क्योंकि ये अट्ठारह परसेंट के हिसाब से आठ हज़ार बयासी रुपये बनता है। तो वाई ग्रेड के सिटी में जो है अट्ठारह परसेंट जो है आपको एच आर ए मिलता है। और वहीं पे बात करें आपके जेड क्लास में आते हैं, वहाँ पे नाइन परसेंट के हिसाब से आपको एच आर ए दिया जाता है बेसिक पे, ठीक है। तो नाइन परसेंट के हिसाब से अगर हम निकालते हैं बेसिक पे आपको चवालीस हज़ार नौ सौ पे, तो आपका बन जाता है चार हज़ार इकतालीस रुपये, ठीक है। अगर आप जेड क्लास के सिटी में रह रहे हो, जेड क्लास के AIIMS में रह रहे हो, तो आपका एच आर ए जो है वो चार हज़ार इकतालीस रुपये बनते हैं आपके बेसिक के हिसाब से, ठीक है। तो ये तो आपका अभी तक डी ए, टी ए और T D N T A और एच आर ए की बात हो गई, ठीक है। उसके बाद भी नर्सिंग के क्षेत्र में और भी अलाउंस मिलते हैं जो कि और एरिया से थोड़ा एक्स्ट्रा अलाउंस होते हैं, ठीक है। तो एक नर्सिंग अलाउंस होता है यहाँ पे, ठीक है, जो कि आपको सात हज़ार दो सौ रुपये फिक्स मिलता है, ठीक है। AIIMS में सात हज़ार दो सौ रुपये का नर्सिंग अलाउंस अलग से मिलता है और उसके बाद आपका ड्रेस अलाउंस भी आपको मिलता है, ठीक है। आपका ये जो ड्रेस अलाउंस है वो अट्ठारह सौ रुपये जो है आपको मिलता है। तो आपका सात हज़ार दो सौ रुपये आपका नर्सिंग अलाउंस और अट्ठारह सौ रुपये आपका ड्रेस अलाउंस हर मंथ आपको मिलता है। और वहीं पे नई पेंशन जो एन पी एस आई है वहाँ से आपको आठ हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये आपको गवर्नमेंट जो है वो पे करती है आपके अकाउंट में, ठीक है। तो अगर आपका बेसिक देख लें और बेसिक में सब ऐड करते जाते हैं हम, तो आपका जो है टोटल salary की बात करें, आपकी जो gross salary बनती है वो बनती है eighty six thousand four hundred ninety four rupees, ठीक है। आपकी छियासी हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये जो है आपका टोटल salary बनती है, जिसको हम gross salary बोलते हैं। आपका बेसिक प्लस अलाउंस मिला के जो salary बनती है उसी को हम gross salary बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी जो gross salary बनती है वो छियासी हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये की gross salary बनती है। और उसके बाद हम बात कर लेते हैं डिडक्शन की, यहाँ पे क्या क्या डिडक्ट किया जाता है आपके salary में से। तो अगर डिडक्शन की बात करें तो सबसे पहले आपको टैक्स देना पड़ता है गवर्नमेंट को, जो कि इनकम टैक्स होता है, ठीक है। तो अगर इनकम टैक्स में आते हो आप, इनकम टैक्स के क्राइटेरिया में आते हो, तो आपको जो है पाँच हज़ार रुपये जो है आपका इनकम टैक्स कट जाएगा। और उसके बाद आपका हर महीने आपके अकाउंट से एन पी एस कटता है, जो कि बाद में आपको जो है salary के रूप में आपको बाद में दिया जाएगा रिटायर होने के बाद। तो आपका जो एनपीएस कटता है वो पाँच हज़ार आठ सौ बयासी रुपये कटता है। एनपीएस जो है आपका जो एम्प्लॉयर होता है वो भी आपके अकाउंट में देता है और आपके salary से भी काटा जाता है दस परसेंट आपका, ठीक है। तो दोनों लोग का मिला के जो है एनपीएस काटा जाता है और आप वो आपके अकाउंट में जमा होता रहता है। और उसके बाद बात करें आपका एनपीएस एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन, तो अभी मैंने बताया कि एम्प्लॉयर जो है यहाँ पे आपको आठ हज़ार दो सौ पैंतीस रुपये देता है, ठीक है। तो वही भी यहाँ पे ऐड हो जाता है आपका कट के, ठीक है। तो आपका एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों का जो है एनपीएस कटता है और इनकम टैक्स कटता है, ठीक है। तो सब मिला के आपका जो है टोटल डिडक्शन होता है उन्नीस हज़ार एक सौ सत्रह रुपये का। तो आपका जो है बेसिक salary होती है आपकी छियासी हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये और उसमें से डिडक्ट हो जाता है आपका उन्नीस हज़ार एक सौ सत्रह रुपये, ठीक है। तो आपका उन्नीस हज़ार एक सौ सत्रह रुपये जो डिडक्ट हो जाता है, तो आपके छियासी हज़ार चार सौ चौरानवे में से हम अगर उन्नीस हज़ार एक सौ सत्रह को जो है माइनस करते हैं तो आपकी जो है टोटल salary बनती है वो सड़सठ हज़ार तीन सौ सतहत्तर रुपये, ठीक है। यहाँ पे आप देखेंगे आपकी net salary यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। net salary हो जाएगी आपकी सड़सठ हज़ार तीन सौ सतहत्तर रुपये। ये आपको AIIMS में एज ए nursing officer आपको net salary जो इन हैंड salary होती है यही net salary होती है, क्योंकि आपकी gross salary में से आपका ये डिडक्ट हो जाता है। उसके बाद जो salary बचती है वो आपके इन हैंड salary होती है जो कि आपके अकाउंट में हर महीने आती रहती है। तो अगर आप वाई ग्रेड के AIIMS में जॉब कर रहे हो तो आपकी जो salary होने वाली है वो हो जाएगी सड़सठ हज़ार तीन सौ सतहत्तर रुपये, ठीक है, sixty seven thousand three hundred seventy seven rupees हर मंथ जो है आपके अकाउंट में salary आएगी। तो जहाँ तक उम्मीद करते हैं कि आप जो है salary का पूरा बेसिक समझ गए होंगे कि कौन-कौन से अलाउंस मिलते हैं आपको, कितना कितना परसेंट का अलाउंस मिलता है और किस ग्रेड में, किस ग्रेड की सिटी में कितना अलाउंस मिलता है, ये सब जानकारियाँ मैंने आपको दी है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई भी जॉब करने जाते हो तो salary जो है एक बार देखनी ज़रूरी होती है कि हमें किस ग्रेड पे पे कितनी salary मिलेगी और क्या क्या अलाउंस हमको एक्स्ट्रा मिलेंगे वहाँ पे, क्योंकि हर जगह पे अलग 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 अलाउंस दिए जाते हैं, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट का थोड़ा अलग होता है और स्टेट का अलग होता है, लेकिन T A D H R A ये तो सब जगह मिलता है, ठीक है। और सिटी के ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपका अलाउंस कितना दिया जा रहा है, आपको कितने परसेंट अलाउंस दिया जा रहा है। तो दोस्तों जहाँ तक उम्मीद करते हैं कि salary के बारे में जितने भी कन्फ्यूजन आपके थे वो सारे दूर हो गए होंगे, लेकिन फिर भी अगर आपको अभी भी salary से रिलेटेड कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में मैसेज कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही नर्सिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हमेशा ले आते रहते हैं और हमारे चैनल पे आपको जॉब से रिलेटेड लेटेस्ट जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो एक बार चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। It is very helpful for your future.